हाय गाइस, वापस आ गया एक और नई वीडियो के साथ। इस वीडियो में हम करने वाले हैं Unboxing, Testing और Review Dailyobjects के surge 4 in 1 universal braided charging cable का, uh, जो एक्चुअली फोर, एक्चुअली चार डिफरेंट टाइप के कनेक्शंस को सपोर्ट करता है। तो ये uh, एक ऐसा केबल है जिसको आप uh, अगर यूज़ करते हैं तो आपको और कोई केबल यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये इस बॉक्स में आता है। तो पहले हम इसको अनबॉक्स करेंगे, उसके बाद इसको टेस्ट करेंगे डिफरेंट डिवाइसेस के साथ और उसके बाद रिव्यू करेंगे कि ये किसके लिए है, किसको लेना चाहिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ओके, अनबॉक्स। ओके, तो पहले तो हम इसको एक क्लोज लुक देते हैं, इसको देखते हैं पास से कि ये कैसा दिखता है। सो बेसिकली ये दोनों तरफ से एक्चुअली ये type c cable है। तो इस तरफ भी एक टाइप सी है, इस तरफ भी एक टाइप सी है और दोनों टाइप सी पे एक तरफ टाइप ए का पोर्ट है और दूसरी तरफ लाइटनिंग पोर्ट है। तो आप इससे कोई भी एंड्रॉयड, कोई भी टाइप सी डिवाइस चार्ज कर सकते हैं और इससे आप कोई भी लाइटनिंग पोर्ट सपोर्ट करने वाला जैसे आईओएस के आईफोन वगैरह आप इससे चार्ज कर सकते हैं। तो आजकल के आईपैड्स वगैरह भी टाइप सी सपोर्ट करते हैं, तो आप इससे आईपैड भी चार्ज कर सकते हैं, आईफोन भी चार्ज कर सकते हैं, एंड्रॉयड भी चार्ज कर सकते हैं। और दूसरी तरफ अगर आपके पास रेगुलर पावर बैंक है जिसमें टाइप सी सपोर्ट नहीं है, आप इस टाइप ए पोर्ट को यूज़ कर सकते हैं और अगर आपके पास टाइप सी पोर्ट है आप टाइप सी को यूज़ कर सकते हैं। आप आ, ये दोनों चार्जिंग के लिए भी है और डेटा के लिए भी है। आ, पहले एक बार मैनुअल देखते हैं। तो मैनुअल में लिखा हुआ है कि ये चार्ज, सिंक और ट्रांसफ़र केबल है, तो ये तीनों चीज़ें करता है।
आप इससे चार सौ अस्सी एम बी पी एस का स्पीड ले सकते हैं, उतना फास्ट ये चलेगा। अब ये एक्चुअली 1.5 मीटर, एक्चुअली 1.5 नहीं, 1.05 मीटर केबल है, तो बेसिकली एक मीटर का केबल है ये, तो वो काफ़ी लंबा है। तो ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। अब ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है जब ये बोलता है तो इसका मतलब है ये टाइप सी में 100 वाट सपोर्ट कर रहा है और लाइटनिंग में 20 वाट सपोर्ट करता है, तो ये एक्चुअली काफ़ी फास्ट है। तो पहले तो हम आ, इसको पास से देखते हैं। तो ये पीवीसी, सिलिकॉन और एल्यूमिनियम सबका मिक्स है। तो इसमें ये पूरा ब्रेडेड है, यहाँ पे नायलॉन है, आ, ये इसका एक रबर स्ट्रैप है जिसके थ्रू आप इसको बांध के रख सकते हैं। आ, ये पूरा एल्यूमिनियम है। अब आप इसको देखें तो पीवीसी का क्वालिटी बहुत ही अच्छा है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। और इसमें आप एक वो क्लिक भी सुनेंगे जब आप इसको बंद करते हैं, तो इसका ग्रिपिंग मैकेनिज्म बहुत ही अच्छा है, क्वालिटी इसका एक्सेलेंट है। सो पूरा नायलॉन ब्रेडिंग है, तो ये इतनी आसानी से ख़राब नहीं होगा और इसके एंड्स फ्लेक्सिबल है, तो यहाँ पे इतनी जल्दी टूटेगा नहीं। अब यहाँ पे आपका टाइप सी है और ये टाइप ए पोर्ट है। अगर आप इसको ऐसे करके यहाँ पे डालें, ये ऐसे कनेक्ट हो जाएगा। तो बहुत ही यूजफुल केबल है। अब इससे हम चार्जिंग टेस्ट करते हैं पहले तो। तो ये एक मेरे पास पावर बैंक है जो यहाँ पे 18 वाट सपोर्ट करता है और यहाँ पे 33 वाट सपोर्ट करता है पीडी में। तो पहले regular charging, regular fast charging try करते हैं। तो ये टाइप ए पोर्ट में डाला मैंने और इस फ़ोन में मैं कनेक्ट करता हूँ जो कि एक्चुअली एक फास्ट चार्जिंग फ़ोन है। ये मेरा फोल्ड है, तो इसमें जब डालूंगा, अगर मैं रेगुलर टाइप ए में 18 वाट्स अगर इसमें जाता है तो ये फास्ट चार्जिंग बोलेगा। तो देखते हैं फास्ट चार्जिंग बोलता है कि नहीं। ओके, तो ये फास्ट चार्जिंग बोल रहा है, 15 मिनट लगेगा इसको चार्ज होने में। गुड, अभी मैं इसको हटा देता हूँ। अब मैं इसको PD charge power delivery port में डालता हूँ जो कि ये है। यहाँ से इसके अंदर से 33 वाट सपोर्ट करता है। तो ये जो फोन है वो 22 वाट सपोर्ट करता है। तो यहाँ से इसको अगर फास्ट चार्जिंग मिल रहा है, 22 वाट्स मिल रहा है, तो ये सुपर फास्ट चार्जिंग बोलेगा। तो देखते हैं कि ये सुपर फास्ट चार्जिंग करता है कि नहीं। ओके, सुपर फास्ट चार्जिंग। तो ये अब पीडी पोर्ट में कनेक्टेड है, सुपर फास्ट चार्जिंग कर रहा है। अगर रेगुलर में कनेक्टेड था तो ये रेगुलर फास्ट चार्जिंग कर रहा था। तो ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। तो अगर आपके पास 100 वाट सपोर्ट करने वाले डिवाइसेस हैं, तो मेरे पास है एम आई वाले डिवाइसेस हैं, पर मेरे पास अभी फ़िलहाल कोई आ, वैसा पावर बैंक नहीं है जो 100 वाट्स तक दे रहा हो। सो एनीवेज ये 100 वाट सपोर्ट करता है, चार्ज सिंक सब कुछ करता है। अब इसका सिंकिंग टेस्ट करते हैं। पहले तो एक बार हम इसे यहाँ कनेक्ट करके आईफोन भी चेक कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक आईफोन पड़ा है।
ओके, तो ये भी चार्ज हो रहा है। तो यहाँ पे तो आप फास्ट चार्जिंग चेक नहीं कर सकते क्योंकि आईफोन में बताता नहीं है, बट एनीवेज अभी हम इससे ट्रांसफ़र देखते हैं क्या ये डेटा ट्रांसफ़र ढंग से कर पाता है कि नहीं। तो मैं इसको अपने सरफेस प्रो के साथ कनेक्ट करता हूँ। ओके, सरफेस प्रो को यहाँ कनेक्ट किया, इधर पे केबल घुसाया, केबल घुसा दिया। अब यहाँ पे मैं एंड्रॉयड फ़ोन को कनेक्ट कर देता हूँ। ओके, और इमीडिएटली यहाँ पे आपको दिख रहा है Z Fold 3 दिख रहा है। अभी मैं इसको चूज़ करूँ, अब मुझे डेटा दिख रहा है। तो एक्चुअली काफ़ी फास्ट चल रहा है। तो इसका डेटा ट्रांसफ़र भी अच्छा चलता है और इसका अगर आप चार्जिंग देख रहे हो, ये फास्ट चार्जिंग भी कर रहा है। तो ये सारे चीज़ें सपोर्ट कर रहा है। तो ये बेसिकली एक केबल है जो सब कुछ कर सकता है। तो अगर आपको आईफोन से कंप्यूटर में कनेक्ट करना हो आप कर सकते हैं। अगर आपके कंप्यूटर में टाइप सी पोर्ट है, ए पोर्ट नहीं है, तब भी आप कर सकते हैं। अगर आपको आईपैड से आईफोन में डेटा ट्रांसफ़र करना हो वो भी इसमें कर सकते हैं। तो सारे सिनेरियोज ये सपोर्ट करता है। तो आपको सिर्फ एक केबल लेके घूमने की ज़रूरत है। पहले मैं क्या करता था, अपने पावर बैंक के साथ मेरे पास 3 से 4 केबल होते थे, क्योंकि मुझे पीडी चार्जिंग अलग चाहिए, मुझे रेगुलर चार्जिंग अलग चाहिए, मुझे आईफोन का अलग चाहिए, type C to type C अलग चाहिए। तो मेरे पास 4 मिनिमम केबल होते। अब मैं सिर्फ एक केबल लेके घूम सकता हूँ और मेरे को और कोई केबल लेके घूमने की ज़रूरत नहीं है। और ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, बिल्ड क्वालिटी भी बहुत ही अच्छा है और ये 700 कुछ रुपए में आपको मिलता है। तो उस प्राइस में बहुत ही अच्छा केबल है। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा। अगर आपको सेम वीडियो इंग्लिश और मलयालम में देखना हो, मेरे पास 2 और चैनल है, उनका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो बस इतना ही इस वीडियो के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। मैं आपसे दोबारा मिलता हूँ एक और नए वीडियो के साथ। Bye bye.